हमारी दोस्तों इलेक्ट्रिक बाइक तैयार हो चुकी है। आज हम इसको चलाकर देखेंगे और देखेंगे कि इसकी टॉप की स्पीड कितनी है और जो इसके अंदर बैटरी लगी हुई है, यह एक बार चार्ज करने के बाद कितना लंबा चलेगी, कितने किलोमीटर चलेगी और कितना यह वज़न उठा सकती है और कितना इसके ऊपर खर्च आया है। काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि आपके अक्सर ही कमेंट आते थे ऐसी बातों के लिए। तो आज हम सभी बातें इस वीडियो में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। यह दोस्तों जो मोटर है, ये 800 वाट की मोटर है। मोटर और बैटरी को लगाने के लिए सबसे पहले हम अपने बाइक का इंजन बाहर निकालेंगे। जहां पर मैं आपको बता दूं कि आपके पास कोई भी बाइक हो उसमें आप यह मोटर लगा सकते हो। इसमें इंजन का जितना भी सामान है, कार्बोरेटर, इंजन या एयर क्लीनर, सब कुछ आपको बाहर निकालना होगा सिवाय इस चैन को छोड़कर, क्योंकि इसी चैन के ऊपर ही हम मोटर लगा देंगे। तो जो इसके मेन नट बोल्ट थे या इसकी वायरिंग थी, वो हमने सब कुछ अलग कर दिया है इसकी चैसी से। तो मोटरसाइकिल में से हम इंजन बाहर निकाल रहे हैं। अब इसी जगह के ऊपर हम मोटर रखेंगे, जो कि मोटर 800 वाट की 48 वोल्ट है। दोस्तों इसके लिए आपको चार बैटरी चाहिए 48 वोल्ट। सिंगल बैटरी पर यह मोटर नहीं चलेगी, क्योंकि सिंगल बैटरी 12 वोल्ट की होती है। उसके बाद जो इसकी सीट और जो इसकी टंकी है पेट्रोल वाली, ये हम उतार कर इसको एक बार इसकी चैसी को वॉश करेंगे, क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी मिट्टी और तेल वगैरह जम चुका है, तो बाद में काम करने में थोड़ी आसानी रहेगी। एक बार हम इसको वॉश कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हो कि अभी चैसी में कुछ भी नहीं है, सिर्फ वायरिंग को छोड़कर, बाकी हमने सब कुछ इसका निकाल दिया है। और सबसे जो मेन बात है इसकी, जब आपने इसको फिट करना है मोटर को, इसके साथ आपको इसी किट में, मोटर किट में इस तरह का एक फ्री व्हील मिलेगा। इस फ्री व्हील का यूज हम जो बैक साइड में गियर है, पिछले पहिए में गियर रहता है बड़े वाला, इसकी जगह हम छोटा गियर लगाएंगे, क्योंकि अगर हम ये वाला गियर लगाते हैं यहाँ पर बड़े वाला, तो इसकी जो स्पीड है वो बहुत कम रह जाएगी। तो जो फ्लाई व्हील है किट के साथ आया था वो हमने खोल लिया है और इसके अंदर तो इसको हम अंदर से साफ़ कर लेते हैं ग्राइंडर की मदद से। उसके बाद जो गेयर लगा था बड़े वाला, उसी जगह पर हम ये वाला छोटा गेयर फिट कर देंगे। बहुत ही आसान है। और जहाँ पर हम दोस्तों एक लकड़ी का पीस मोटा रखेंगे, इसकी जगह आप कोई लोहे की प्लेट भी रख सकते हैं, लेकिन लकड़ी का जो पीस है इसमें आप जो ड्रिल है, होल है, वो जल्दी कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं। इसकी फिटिंग देकर जहाँ पर भी जो चैन की सेटिंग आएगी, अलाइनमेंट, वहाँ पर हम इसका जो ड्रिल करके इसके होल करके मोटर को कस देंगे। तकरीबन मैं यहाँ पर पंद्रह नंबर के नट बोल्ट लगाऊंगा इसको मोटर को कसने के लिए। जो मोटर है वो एक इस लकड़ी के ऊपर कसी जाएगी और लकड़ी जहाँ पर इंजन कसा जाता है वहाँ पर हम कस देंगे। तो ये बहुत ही सिंपल और आसान है। जहाँ पर जो इंजन के दो बोल्ट थे इसमें हम इसको लगा देंगे लकड़ी को। तो आप इसको किसी भी बाइक में लगा सकते हो। अगर मैं मोटर के किट की बात करूं, ये मोटर किट है, इसके साथ इसका कंट्रोलर आता है, मोटर है 800 वाट की, ये तकरीबन आपको सात हज़ार रुपये के आसपास मिलेगा ऑनलाइन। और जो इसकी वायरिंग है इसका डायग्राम इसके अंदर ही रहता है, तो उस हिसाब से आप वायरिंग कर सकते हो, क्योंकि वायरिंग के ऊपर एक दो तीन नंबर लगे होते हैं, आपको ये लगाने में कोई मुश्किल नहीं होगी। और इसके साथ एक जो 48 वोल्ट इसे 12 वोल्ट करने के लिए आपको एक अलग से रेगुलेटर लगाना पड़ेगा। यह इसका कंट्रोलर है जो किट के साथ ही आता है। और जो इसमें हम बैटरी यूज कर रहे हैं वो है अड़तालीस वोल्ट चौबीस ए एच लिथियम, क्योंकि अगर हम जहाँ पर लेड एसिड बैटरी यूज करेंगे तो उसका वेट काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, 40 किलो के आसपास चार बैटरी का। तो इसका वेट सिर्फ सात किलो है। और दूसरा ये है कि अगर ये चौबीस ए एच है तो ये तकरीबन पूरी की पूरी खाली हो जाएगी, यानी कि डिस्चार्ज हो जाएगी और पूरी फुल होगी, और इसकी लाइफ भी ज़्यादा रहेगी, लेकिन ये काफ़ी महंगी रहती है। यह दोस्तों यह वाली बैटरी मुझे पच्चीस हज़ार रुपये में मिली है समेत चार्जर। अगर मैं जहाँ पर लेड एसिड बैटरी का सेट रखवाता तो उसकी कीमत तकरीबन तेरह हज़ार रुपये के आसपास रहनी थी, लेकिन उसकी लाइफ एक से डेढ़ साल तक ही रहती है। तो इस तरह से हम अपने मोटरसाइकिल के अंदर मोटर फिट कर देते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसकी Top speed की। इसकी दोस्तों Top speed है जो वो है 30 किलोमीटर प्रति आवर, यानी कि ये 30 किलोमीटर की स्पीड के ऊपर दौड़ेगा। अगर हम दोस्तों 30 किलोमीटर से ऊपर जाएंगे तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो करवानी पड़ेगी, लेकिन ये मॉडिफाई किया गया है तो फिर इसकी रजिस्ट्रेशन नहीं होगी, इसलिए इसकी जो 30 किलोमीटर की स्पीड है वो इतनी ही रखनी पड़ेगी आपको।
उसके बाद है जी यह वाली बैटरी कितना लंबा समा चलेगी, यानी कि कितनी लंबी दूरी तय करेगी। ये दोस्तों अगर आपका वेट तकरीबन 70 किलो के आसपास है तो उस हिसाब से 60 से 70 किलोमीटर चलेगी अगर आप लिथियम बैटरी इसके अंदर लगाते हो तो। अगर आप लेड एसिड बैटरी लगाते हो तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 40 से 45 किलोमीटर चलेगी। अगर आप इसके ऊपर दो आदमी बैठते हो तो वो तकरीबन 50 किलोमीटर ही चलेगी, क्योंकि जितना हम इसके ऊपर लोड ज़्यादा डालते हैं उतना ही ये बैकअप इसका कम होता है। और इस बैटरी को चार्ज करने के लिए तकरीबन चार से पाँच घंटे लगते हैं। अगर हम बिजली की खपत की बात करें तो तकरीबन मैंने देखा है कि अगर बैटरी बिल्कुल डाउन है तो उसको चार्ज करने के लिए तकरीबन डेढ़ से पौने दो यूनिट लग जाती है। तकरीबन पंद्रह रुपए की बिजली खाएगा। और अगर आप एक आदमी चलाते हो तो पंद्रह रुपए में आप साठ से सत्तर किलोमीटर चला सकते हो। दूसरा आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसको किस तरह से चलाते हो, क्योंकि कोई भी जो इलेक्ट्रिक बाइक है इसको चलाने के ऊपर रहता है कि अगर आप इसकी एकदम रेस घुमा देते हो, पैकअप बनाते हो तो आपका बैकअप काफ़ी कम रहेगा। जहाँ आप बार बार रोक कर चलाते हो तो भी इसका बैकअप कम रहेगा। अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है तो आपने कमेंट ज़रूर कर देना, क्योंकि काफ़ी सवाल रह जाते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आपने कमेंट करके बता देना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना इस तरह की वीडियो देखने के लिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू.